जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ncc way पर। दोस्तों, जैसे ही ncc gci vacancy 2023 का नोटिफिकेशन आया तो मैंने डिटेल नोटिफिकेशन में आप लोगों को ये बताया कि कौन-कौन इसमें फॉर्म भर सकते हैं, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन-कौन से रहने वाली है और किस जोन में कितना वैकेंसीज है, ये सारा चीज़ एक ही वीडियो में बताया था। उसके बाद मैंने दूसरा वीडियो ये बताया था कि आप लोग अपने घर बैठे फ़ोन का इस्तेमाल करते हुए या पीसी लैपटॉप का इस्तेमाल करते हुए कैसे बिना कोई मिस्टेक के आपको फॉर्म भरना है। उसके बाद भी वो दोनों वीडियो के नीचे में बहुत सारे कैडेट्स कुछ डाउट्स लेके कमेंट कर रहे थे। आपके मन में ncc gci vacancy से रिलेटेड जितना भी क्वेरीज है, जितना भी डाउट्स है, वो सारा डाउट आज के इस वीडियो में हम लोग क्लियर करेंगे। जैसे कि आपके जोन में वैकेंसी नहीं है तो कैसे फॉर्म डालोगे और इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, gci का Selection Process क्या होगा और सीबीटी एग्ज़ाम कब होगा। दो कैडेट्स ने ये भी पूछा है कि इसके लिए कोई पुस्तक बता दूँ और इसका Previous Year Question Paper कहाँ से डाउनलोड करें या model paper, model question paper कहाँ से डाउनलोड करें। तो ये सारा चीज़, सारा प्रोसेस आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग ncc way चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि ncc way चैनल पे आप लोगों को ncc से related A to Z information मिलते रहता है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला चीज़ कि आपके जोन में वैकेंसी नहीं है तो फॉर्म कैसे डालना है। तो सबसे पहले आप लोगों को ये देखना होगा कि किस जोन से आप लोग बिलोंग करते हो। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को देखना है कि आप लोग कहाँ से बिलोंग करते हो। तो यहाँ पे आप लोगों को देखना है कि आप लोग इस एरिया से तो बिलोंग नहीं करते। अगर इस एरिया से बिलोंग करते होगे तो आप लोगों का रीजन होगा वो ये होगा सी आर रीजन, ये ध्यान में रखना है। इसी प्रकार से आप लोगों को सारा चीज़ देखते जाना है। और यदि आप लोग पोर्ट ब्लेयर, रांची और जितना भी शहर सिटीज़ यहाँ पे दिया गया है, भुवनेश्वर, यहाँ से आप लोग अगर बिलोंग करते हो तो आप लोगों का आएगा ईस्टर्न रीजन। इस प्रकार से आप लोगों को ध्यान से देखते जाना है। इसमें जितने भी रीजन हैं वो सारा स्क्रीनशॉट आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को वीडियो को पॉज करके देख लेना है कि आप लोग किस रीजन से बिलोंग करते हो, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को दूसरा चीज़ जानना होगा, जैसे कि आप लोग सेंट्रल रीजन से बिलोंग करते हो तो सेंट्रल रीजन का जो पोस्ट कोड है वो क्या है, तो वो कहाँ से देखने को मिलेगा, तो वो यहाँ से देखने को मिलेगा। सपोज आप लोग बिलोंग करते हो एन डब्ल्यू आर मतलब नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसका पोस्ट कोड क्या है, तो आप लोगों को यहाँ से देख लेना है। फिर ये कब डालना है, जब आप लोग Online Form भरोगे उस टाइम डालना है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक चीज़ और ध्यान देना है कि एन डब्ल्यू आर में कितनी वैकेंसीज है, कौन से कास्ट में कितने वैकेंसीज हैं, ये चीज़ भी आप लोगों को डिटेल पहले देख लेना है फॉर्म भरने से पहले। तो वो कहाँ से देखना है, तो और आप लोगों को समझ लेना है। जैसे कि आप लोग ई आर मतलब ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करते हो तो उसका पोस्ट क्या होने वाला है, पोस्ट कोड वो यहाँ से देख लोगे। उसी प्रकार से डब्ल्यू आर का पोस्ट कोड क्या होता है वो यहाँ से देख लोगे। तो सात रीजन है, उन सबका पोस्ट कोड आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं कि कौन से कास्ट में किस रीजन में कितना वैकेंसीज है, ये देख लेना है आप लोगों को। जैसे कि यहाँ से देखने को मिलेगा, लोग एन आर से बिलोंग करते हो तो एन आर में आप लोगों को अपना कास्ट देख लेना है यहाँ से, यहाँ से, और उस कास्ट में वहाँ पे कोई वैकेंसीज है कि नहीं ये चेक कर लेना है। उसके बाद आप लोग एन डब्ल्यू आर से बिलोंग करते हो तो उसके बाद आप लोगों को अपना कास्ट में देख लेना है कोई सा वैकेंसी है कि नहीं। आप लोग सी आर से बिलोंग करते हो सेंट्रल रीजन से, तो आप लोगों को कास्ट में देख लेना है कोई सा वैकेंसी है कि नहीं। जो पहला डाउट था कि आप लोगों के रीजन में कोई वैकेंसी ही नहीं है तो क्या आप लोग इसमें फॉर्म डाल सकते हो, बहुत बार पूछ रहे हो कैडेट्स, तो आप लोगों को समझना होगा आपके अगर रीजन में वैकेंसी नहीं है फिर भी आप लोग इसमें फॉर्म डाल सकते हो। आप लोगों को अपना चॉइस करना है यहाँ से कि कौन से रीजन से फॉर्म डालना है, उसके बाद वैकेंसी देखना है, उसके बाद उसी रीजन से आप लोग फॉर्म डालोगे तो फॉर्म डाल सकते हो। आपके रीजन में वैकेंसी नहीं है फिर भी आप लोग फॉर्म डालोगे, फॉर्म डलेगा और ये जेन्यून है क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब है, आप लोग कहीं से भी फॉर्म डाल सकते हो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। उसके बाद और देखते हैं तो ये हो जाता है कि इसका सिलेबस, सिलेबस क्या है ये पूछ रहे थे बहुत से कैडेट्स, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। इसमें 25 क्वेश्चन आएगा जनरल इंटेलिजेंस का, जो होगा आपका 50 नंबर का, ये मैंने पहले वीडियो में भी बताया था। उसके बाद दूसरा टॉपिक हो जाता है जनरल अवेयरनेस, ये भी 25 क्वेश्चन होगा जो 50 नंबर का होगा। उसके बाद आपका हो जाता है क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, ये हो जाएगा 25 क्वेश्चन 50 नंबर का। उसके बाद रहेगा English language बेसिक नॉलेज, ये भी 25 क्वेश्चन रहेगा 50 नंबर का। ठीक है, इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। तो ये चारों ही सेक्शन से 25-25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मतलब 100 क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो 200 नंबर का होगा। इसके लिए टाइमिंग आप लोगों को 60 मिनट दिया जाएगा, वो यहाँ पे मेंशन है यहाँ पे। और इसके लिए निगेटिव मार्किंग भी होगा, there will be negative marking of 0.50 marks for each wrong answer, तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। उसके बाद देखते हैं मेन इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत से एस डब्ल्यू कैडेट्स के मन में ये भी डाउट चल रहा है कि इसका Selection Process क्या होने वाला है। तो जैसे ही आप लोग इसमें फॉर्म डालते हो तो सबसे पहला आप लोगों का एग्ज़ाम जो होगा वो होगा सी बी टी, जिसको हम लोग कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बोलते हैं। ये सबसे पहले आप लोगों का ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। उसके बाद जैसे ही ये एग्ज़ाम कंप्लीट होता है कुछ दिनों में आप लोगों का एक ओके लिस्ट जारी किया जाता है। ओके लिस्ट उन में उन कैंडिडेट्स का नाम मिलेगा जो लोग पास हुए हैं। ठीक है, मेरिट बेस पे आप लोगों का ओके लिस्ट निकलेगा, उसमें अगर आप लोगों का नाम होगा तो आप लोगों को एक निश्चित टाइम दिया जाएगा जिसमें आप लोगों को डॉक्यूमेंट भेजना रहेगा। डॉक्यूमेंट क्यों भेजना रहेगा, तो डॉक्यूमेंट फॉर स्क्रूटनी के लिए भेजना रहेगा आप लोगों को। तो आप लोगों को फिजिकली अपना डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आप लोगों को सेंटर विजिट करना रहता है। सेंटर बाद में पता चलेगा। उसके बाद ये सारा चीज़ हो जाता है। उसके बाद आप लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। उसके बाद आप लोग आप लोगों का मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा। gci मैडम है, उनका कहना है कि इसमें जो मेडिकल टेस्ट होता है वो एकदम नॉर्मल सा होता है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में इसको करवाना रहता है। तो सारा चीज़ आप लोग समझ पाओगे कि ओके लिस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट का स्क्रूटनिंग, फाइनल मेरिट लिस्ट और मेडिकल टेस्ट, ये सारा चीज़ एकदम नॉर्मल से है। आप लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस करना किस में पड़ेगा, आप लोगों को सीबीटी एग्ज़ाम में पूरा पूरा फोकस करना रहेगा। सीबीटी एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए सीबीटी एग्ज़ाम का जो सिलेबस आया है उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को प्रिपरेशन करना रहेगा। तो ये हो जाता है S N C C G C I का Selection Process, क्या कौन कौन सा स्टेप होगा और सबसे इम्पोर्टेंट क्या हो जाता है तो आप लोगों का सीबीटी एग्ज़ाम के लिस्ट में नाम लाना है तो क्या करना पड़ेगा, यही कि सीबीटी एग्ज़ाम में आप लोगों को अच्छे से परफॉर्मेंस देना रहेगा, तभी आप लोगों का ओके लिस्ट में नाम आता है। उसके बाद डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी के लिए भेजोगे तो सारा चीज़ ओके रहेगा तो नाम आगे आ जाएगा। आप लोगों को फिर से फिजिकली तौर पे बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट लेके, डॉक्यूमेंट भी सारा चीज़ ओके रहेगा तो आप लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। तो ये फाइनल मेरिट लिस्ट भी किसके बेसिस पे बनेगा, तो आप लोगों का जो सीबीटी एग्ज़ाम में स्कोर किए रहोगे उसके अकॉर्डिंग बनेगा। उसके बाद नॉर्मल सा मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा। तो ये हो जाता है ncc gci का Selection Process, ठीक है। फिर देखते हैं अगला, तो इम्पोर्टेंट डेट्स आप लोगों को ध्यान रखना है कि date for submission of online application, तो 6 तारीख मतलब 6 मार्च से चालू हो चुका है, ये मैंने बताया था। जैसे ही 6 मार्च से इसका एप्लीकेशन डलाना चालू हुआ है उसके बाद ही मैं आप लोगों को ये बताया था कि कैसे इसमें फॉर्म डालना है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा, आप लोगों को घर बैठे कैसे फॉर्म भरना है इस स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया है। उसके बाद आप लोगों को ध्यान रखना है last date and time for receipt of online application, तो 27 मार्च तक आप लोग इसमें फॉर्म भर सकते हो, ध्यान रखना डेट। उसके बाद आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते। उसके बाद है अगर आप लोगों का पेमेंट कट रहा है तो उसके लिए 28 तारीख का समय दिया गया है, 28 तारीख तक भी आप लोग पेमेंट कर सकते हो उसमें। उसके बाद आप लोगों को एक चीज़ देखने को मिलेगा यहाँ पे, date of window for application form correction including online payment. अगर आप लोग फॉर्म भरते समय कुछ मिस्टेक किए हैं तो उसके लिए भी एक दिन विंडो खोला जाएगा 2 दिनों के लिए। कौन कौन सा डेट है, तो 3 अप्रैल से लेकर 5 अप्रैल तक का समय रहेगा आपके पास, जिसमें आप लोग अपना फॉर्म में करेक्शन कर सकते हो या पेमेंट का कोई इशू है तो उसमें भी आप लोग उस बीच पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप लोग ये पूछ रहे थे कि इसका एग्ज़ाम कब होगा, तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है date of computer based examination June July 2023। ये यहाँ पे टेंटेटिव है, लेकिन आप लोगों को इसी को सही मान के चलना है। जून जुलाई तक आप लोगों का प्रिपरेशन हो जाना चाहिए। तो यहाँ से हो जाता है कुछ डेट्स और कब होगा एग्ज़ाम, ये वाला डाउट क्लियर। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। उसके बाद आता है best book for NCC GCI vacancy. तो ये जो आप लोगों को पहले ये समझना होगा कि gci का जो वैकेंसी है वो किसके थ्रू आया है, तो ये आया है आप लोगों का ssc का जो phase 11 होता है, ssc का phase 11, ssc phase 11 के अंतर्गत ncc gci का वैकेंसी आया है। तो एसएससी का जितना भी फेज़ 11 के लिए जो बेस्ट बुक है वो आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है। के लिए आप लोग ऑनलाइन माध्यम से भी पढ़ाई कर सकते हो या फिर ऑफलाइन मार्केट से भी बुक परचेज कर सकते हो, या फिर मैं जो बेस्ट रिव्यूज़ वाले बुक हैं ऑनलाइन में, जिस भी बुक का बेस्ट रेटिंग रहेगा ऑनलाइन माध्यम से जो लोग परचेज़ करते हैं उसका जो बेस्ट रेटिंग रहता है वो बुक आप लोगों को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एफिलिएट का लिंक डालूंगा। आप लोगों को पुस्तक देख लेना है, पुस्तक का रिव्यू चेक कर लेना है, जो लोग मंगाए हैं उसको उन लोग का क्या फीडबैक रहा है उस पुस्तक के बारे में वो देख लेना है। उसके बाद आप लोग वहीं से ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं Previous Year Question Paper या फिर मॉडल क्वेश्चन पेपर। तो ncc gci के लिए जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है, एसएससी अभी जैसे कि फेज़ 11 के लिए वैकेंसी निकाला है तो फेज़ 11 का मॉडल क्वेश्चन पेपर आपने वेबसाइट पे अपलोड किया रहते हैं। कैसे आपको डाउनलोड करना है ये दिखाऊंगा आगे वीडियो में। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन का एक ब्राउज़र में आना है, जैसे कि मैं भी अपने फ़ोन में लेके चलता हूँ आपको। तो प्रोसेस को ध्यान से देखेंगे। और एक चीज़ आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते ज़रूर हैं लेकिन वीडियोस को लाइक नहीं करते। तो वीडियो को लाइक करके मेरे को भी थोड़ा सा मोटिवेशन दिया करूँ। वीडियो को प्लीज़ पसंद आ रहा है वीडियो तो लाइक करेंगे, अपने बाकी साथियों के साथ शेयर करेंगे और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो अपने क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे टाइप करना होगा एस एस सी, उसके बाद सर्च कर देना होगा। जैसे ही सर्च करोगे तो सबसे ऊपर आएगा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को एक सेक्शन देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे कैंडिडेट कॉर्नर का, यहाँ आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये कुछ और ऑप्शन खुलेगा, आपको नीचे आना है और यहाँ पे आप लोगों को एक चीज़ देखने को मिलेगा, मॉडल क्वेश्चन पेपर का एक सेक्शन, सेक्शन यहाँ पे इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना है। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड फाइल का पॉपअप शो करेगा, आपको डाउनलोड कर लेना है। ncc gci का ही वैकेंसी के लिए जो मॉडल पेपर है वो है, कैसे समझोगे तो जिस समय एसएससी में फॉर्म डलाते रहता है उसी का मॉडल क्वेश्चन पेपर वो यहाँ पे अपलोड करके रखते हैं। अब आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि ये जो क्वेश्चन पेपर है ये उसी से रिलेटेड है क्या, फेज़ 11 से ही का सिलेबस है, तो बिल्कुल उसी सिलेबस को कवर करता है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे भी आप लोगों को देखने को मिलेगा जनरल इंटेलिजेंस, ये पहला सेक्शन हो गया। उसके बाद आप लोगों को देखते जाना है, क्वेश्चन पेपर इंग्लिश में रहेगा, आपको ध्यान देना है। उसके बाद दूसरा यहाँ पे देखने को मिलेगा आप लोगों को English language, तो आपके आपके सिलेबस में है English language, basic knowledge English में, ठीक है। उसके बाद देखते हैं तीसरा सिलेबस में क्या है। तीसरा है आप लोगों का ये जनरल अवेयरनेस आपके टॉपिक में है, आपके सिलेबस में है, फेज़ 11 के सिलेबस में है, तो ये यहाँ से देखने को मिलेगा। उसके बाद और देखते हैं एक चीज़ और बच गया, कौन सा, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिल गया न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड का syllabus भी यहाँ पे देखने को मिल गया। तो यहाँ से भी क्वेश्चंस हैं और यहाँ पे आप लोगों को टोटल 200 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो सारा क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे से देख लेना है। इसके अलावा आप लोगों को ऑफलाइन ऑनलाइन जो जैसा भी बुक परचेज़ करना चाहो आपकी मर्जी है। उसके बाद आप लोग ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हो। आई होप आज का ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा और आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए। अभी भी कुछ इसी प्रकार का डाउट है या किसी प्रकार की परेशानी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। डेफिनेटली आप लोगों को हेल्प मिलेगा। तो यही इन्फॉर्मेशन देना था फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।